हेलो फ्रेंड्स, मैं नीतू चौधरी अपने यूट्यूब चैनल Selectpuर में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम कराने वाले हैं pinnacle की बुक, जिसमें पॉलिटी चल रही थी। 400 तक क्वेश्चन हो चुके हैं, अब 400 से आगे क्वेश्चन कराने हैं। तो चलो फ्रेंड्स, आज का सेशन शुरू करते हैं, जिसमें क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत के केंद्र शासित प्रदेशों का प्रशासक करता है? तो इसका आंसर क्या होगा, कौन करता है? मुख्यमंत्री या फिर राष्ट्रपति या फिर प्रधानमंत्री या फिर विधान के सदस्य। तो इसका राइट आंसर राष्ट्रपति करता है, option number B. Next question, Bharat के संविधान के अनुसार राज्य की कार्यकारी शक्ति किसमें निहित होती है? तो किसमें निहित होती है? इसका आंसर क्या होगा? भारत के राष्ट्रपति या फिर राज्य के राज्यपाल या फिर राज्य के मुख्यमंत्री या फिर राज्य के महाधिवक्ता, किसमें निहित होती है? इसका आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर राज्य के राज्यपाल में निहित होती है। और यह कौन से आर्टिकल में होती है? तो यह आर्टिकल 154 में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपराष्ट्रपति के रूप में चुनाव लड़ने के इच्छुक उम्मीदवार को सुरक्षा जमा के तौर पर कितनी राशि जमा करनी पड़ती है? तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर 15,000 जमा करनी होती है, option number D. Next question, सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्याग पत्र किसे संबोधित करता है? किसे संबोधित करता है? इसका आंसर क्या होगा? तो भारत के राज्यपाल को संबोधित करता है। इसका right answer option B. Next question, निम्नलिखित में से कौन भारत के तीसरे उपराष्ट्रपति थे? इसका राइट आंसर क्या होगा? बताओ जल्दी से, कौन थे? इसका राइट आंसर वीवी गिरी थे, ऑप्शन नंबर डी। तो पहले और दूसरे कौन कौन रहे बताओ, बताओ तो आपको। तो पहले सर्वपल्ली राधाकृष्णन और दूसरे जाकिर हुसैन।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अगले राष्ट्रपति का चुनाव निर्वर्तमान उपराष्ट्रपति के पद की अवधि के समाप्ति के भीतर होना चाहिए। कितनी अवधि के समाप्ति के भीतर होना चाहिए? तो इसका राइट आंसर साठ दिन की अवधि के होना चाहिए, option number B. Next question, केंद्र राज्य और अंतरराज्य सहयोग को बढ़ावा देने के लिए अंतरराज्य परिषद नियुक्त करने का अधिकार किसे है? तो इसका आंसर क्या होगा, किसे होता है? भारत के राज्यपाल या राज्यपाल या राज्यपाल, सॉरी भारत राष्ट्रपति और राज्यपाल दोनों एक साथ, या फिर प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री दोनों एक साथ, या फिर भारत के प्रधानमंत्री किसके पास होता है? तो भारत के राष्ट्रपति के पास होता है। और यह कौन से आर्टिकल में होता है? आर्टिकल दो सौ तिरसठ में होता है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन भारत के केंद्रीय विश्वविद्यालयों का आगंतुक है? तो इसका आंसर क्या होगा, कौन होता है? तो इसका राइट आंसर भारत के राष्ट्रपति होंगे, option number A. Next question, निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा के अध्यक्ष थे? इसमें से कौन संविधान सभा के अध्यक्ष थे और ये भी बताना है कौन अस्थायी अध्यक्ष रह चुके हैं। इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका right answer doctor Rajendra Prasad, option number D. और अस्थायी अध्यक्ष कौन रह चुके हैं? अध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीस सौ उन्यासी में मोरारजी देसाई के बाद किसको भारत के प्रधानमंत्री बना दिया गया था? तो मोरारजी देसाई के बाद किसको भारत का प्रधानमंत्री बना दिया था? इसका आंसर क्या होगा बताओ, इसका आंसर क्या होगा? चंद्रशेखर या फिर देवीलाल या फिर जगजीवन या फिर चौधरी चरण सिंह। तो इसका राइट आंसर चौधरी चरण सिंह होगा, option number D. Next question, निम्नलिखित में से कौन कभी भारत के उपराष्ट्रपति नहीं बने? तो इनमें से कौन ऐसे हैं जो भारत के उपराष्ट्रपति नहीं बने हैं? तो इसका आंसर क्या होगा? तो गुलजारी लाल नंदा या फिर बीबी गिरी या फिर जाकिर हुसैन या फिर वीडी जट्टी। तो इसमें से कौन नहीं बने हैं? इसका आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर गुलजारी लाल नंदा होगा, ये नहीं बने हैं, ये तीनों बने हैं। और ये गुलजारी नंदा प्रधानमंत्री थे।
प्रधानमंत्री ऐसे थे जिन्होंने दो बार अंतरिम कार्य का कार्यभार संभाला था। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति थे? इसमें से कौन थे जो भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति थे? तो इसका आंसर क्या होगा? सर्वपल्ली राधाकृष्ण या वराहगिरी वेंकटगिरी या गोपाल स्वरूप या फिर जाकिर हुसैन। तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर सर्वपल्ली राधाकृष्ण होगा, option number A. Next question, भारतीय डाक दर संशोधन विधेयक उन्नीस सौ छियासी के लिए भारतीय राष्ट्रपति ने पॉकेट वीटो का इस्तेमाल किया था। तो कौन से ऐसे राष्ट्रपति थे जिन्होंने पॉकेट वीटो का इस्तेमाल किया था? इसका आंसर क्या होगा? तो ये ज्ञानी जैल सिंह थे जिन्होंने पॉकेट वीटो का इस्तेमाल किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1975 से 1977 के आपातकाल के दौरान भारत के राष्ट्रपति कौन रहे थे? तो ऐसे कौन से राष्ट्रपति थे जो आपातकाल के दौरान थे? इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका right answer option number C Fakhruddin Ali Mohammad थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस भारतीय सॉरी निम्न में से किस प्रधानमंत्री का कार्यकाल तेरह दिनों तक रहा था? ऐसे कौन से प्रधानमंत्री थे जिनका कार्यकाल तेरह दिनों तक ही रहा था? तो इसका राइट आंसर अटल बिहारी वाजपेयी थे, option number A. Next question, Bharat में नियंत्रण और महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कौन करता है? इसका आंसर क्या होगा? प्रधानमंत्री या फिर राष्ट्रपति या फिर भारत के मुख्य न्यायाधीश या फिर उच्चतम न्यायालय। तो इसका आंसर क्या होगा? तो भारत के नियंत्रण और महालेखा की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति करते हैं, जो कि आर्टिकल 148 में करते हैं।
ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में राज्य का प्रमुख और सबसे उच्च औपचारिक अधिकारी कौन होता है? इसका आंसर क्या होगा? तो राष्ट्रपति होता है। Option number B is the right answer. Next question, Bharat के राष्ट्रपति के पास वे ही शक्तियां हैं और कार्य जिसके पास है। इसका आंसर क्या होगा? ऐसे अमेरिका के राष्ट्रपति या चीन के राष्ट्रपति या तुर्की के राष्ट्रपति या फिर ब्रिटेन के राष्ट्रपति। तो इसका राइट आंसर ब्रिटेन की रानी होगी, option number D. Next question, निम्न में से किस देश में राष्ट्रपति प्रणाली की सरकार नहीं पाई जाती? ऐसा कौन सा देश है जिसमें राष्ट्रपति प्रणाली की सरकार नहीं पाई जाती? अमेरिका या फिर रूस या फिर तुर्की या फिर भारत। तो ऑप्शन नंबर डी भारत होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के सुरक्षा बलों के सर्वोच्च सेनापति कौन होता है जिसमें तीनों की सेना सॉरी सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? राष्ट्रपति या फिर रक्षा प्रमुख या फिर प्रधानमंत्री या फिर रक्षा मंत्री। तो इसका right answer president, option number A. Next question, निम्न में से कौन सबसे लंबे समय तक पद पर रहने वाले भारतीय राष्ट्रपति हैं? तो ऐसे कौन है जो सबसे लंबे पद तक रहने वाले हैं? तो इसका राइट आंसर राजेंद्र प्रसाद हैं और यह पहले राष्ट्रपति भी हैं। Option number C is the right answer. Next question, स्वतंत्र दिवस को को लाल किला पर राष्ट्रीय ध्वज कौन फहराता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? राज्यपाल या फिर मुख्य न्यायाधीश या फिर प्रधानमंत्री या फिर राष्ट्रपति। तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका right answer option number C, prime minister. Next question, Bharat का नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक निम्न में से क्या है? इसमें से कौन क्या है? दो सदनीय निकाय होता है या फिर तीन सदनीय निकाय होता है या फिर एक सदनीय निकाय होता है या फिर छह सदस्यीय निकाय होता है। तो इसका आंसर क्या होगा बताओ फ्रेंड्स, इसका आंसर क्या होगा? यह एक सदस्यीय होता है, option number C. Next question, पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव द्वारा आयोजित किए जाते हैं। तो किसके द्वारा यह आयोजित किए जाते हैं? बताओ इसका आंसर क्या होगा? केंद्रीय चुनाव के द्वारा या फिर राज्य सरकार के द्वारा या फिर राज्य सूचना आयोग के द्वारा या फिर केंद्र सरकार के द्वारा। तो पंचायती राज के सॉरी पंचायती राज किसके द्वारा चुनाव किए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर राज्य सरकार के द्वारा किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का चुनाव आयोग पहली बार कब बहुस्तरीय निकाय बना था?
बताओ इसका आंसर क्या होगा, कब बना था? तो इसका right answer option number C उन्नीस सौ नवासी में बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य वित्त आयोग की नियुक्ति प्रत्येक वर्ष में किसके द्वारा की जाती है? तो किसके द्वारा की जाती है? तो option number A is the right answer, पांच। और किसके द्वारा की जाती है? राज्य सरकार के द्वारा की जाती है, राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? किसमें की गई थी? 2014 में या फिर 2007 में या फिर 2005 में या फिर 2010 में? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर 2007 में हुई थी, बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान के अनुच्छेद अनुच्छेद छिहत्तर किसके कार्यकाल से संबंधित है? वित्त आयोग से या फिर संघ लोक आयोग से या फिर निर्वाचन आयोग से या फिर भारत के महान्यायवादी से, किससे होता है? तो यह भारत के महान्यायवादी से होता है। Option number D is the right answer. यहीं पर देखेंगे चुनाव आयोग कौन से आर्टिकल में होता है? 280 में और संघ लोक 315 में और निर्वाचन आयोग आर्टिकल 324 में। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल कितना होता है और साथ ही बताएंगे इसकी स्थापना कब हुई थी। बताओ इसका राइट आंसर, तीन वर्ष या फिर पांच वर्ष या फिर छह वर्ष या फिर चार वर्ष, इसका आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर तीन वर्ष के लिए, ऑप्शन नंबर ए। और इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? New Delhi. Okay friends, next question, संघ लोक सेवा आयोग प्रतिवर्ष अपनी रिपोर्ट किसको प्रस्तुत करता है? तो किसको करता है? राज्यसभा के सभापति या फिर संसद या फिर राष्ट्रपति या फिर लोकसभा के अध्यक्ष को, किसको करता है? इसका राइट आंसर राष्ट्रपति होगा, option number C. Next question, Bharat में राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो बताओ राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई थी? उन्नीस सौ बानवे या चौरानवे या तिरानवे या फिर इक्यानवे, किस वर्ष की गई थी? तो इसका राइट आंसर उन्नीस सौ बानवे को हुई थी, option number A. Next question, Bharat के चुनाव आयोग का कार्यकाल कितना होता है? तो इसका कार्यकाल कितना होता है? इसका राइट आंसर क्या होगा?
पाँच वर्ष, चार वर्ष, छह वर्ष या फिर तीन वर्ष। तो इसका राइट आंसर छह वर्ष होगा, option number C. Next question, Bharat के प्रथम विधि अधिकारी इसमें से कौन होता है? बताओ इसका आंसर क्या होगा? राष्ट्रपति या फिर राज्यपाल या फिर प्रधानमंत्री या फिर मान्यवादी, कौन होता है? इसका right answer option number D महान्यावादी होता है। और ये कौन से आर्टिकल में आता है? तो यह आर्टिकल छिहत्तर में आता है। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन राज्य लोक सेवा आयोग का कार्य नहीं है? इसमें से कौन है जो राज्य लोक सेवा का आयोग का कार्य नहीं है? तो इसका right answer option number D होगा। नागरिकों के किसी भी पिछड़े वर्ग के पक्ष में नियुक्तियों का या पदों का आरक्षण करते समय इसकी सलाह ली जाती है। इसका right answer option number D होगा। इसके अनुसार ये नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से किस आयोग का उल्लेख है? ऐसा कौन सा है जिसमें संविधान का आयोग का उल्लेख किया गया है? संघ लोक सेवा का या फिर राष्ट्रीय महिला आयोग का या फिर भारतीय स्पर्धा आयोग का या फिर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का? इसका आंसर क्या होगा? तो इसका answer option number A right answer होगा, संघ लोक आयोग का। अभी बताया इस अनुच्छेद एक तीन सौ पंद्रह में होता है ये। और इन तीनों की स्थापना कब कब हुई थी इसकी तो अभी भी बताया था उन्नीस सौ तिरानवे में, और इसकी दो हज़ार नौ में, और इसकी उन्नीस सौ बानवे में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए चार विकल्पों में से उस एक का चयन करो जो संवैधानिक निकाय नहीं है। इसमें से ऐसा कौन है जो संवैधानिक निकाय नहीं है? इसका आंसर क्या होगा? वित्त आयोग या फिर चुनाव आयोग या फिर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग या फिर लोक सेवा आयोग। तो कौन सा नहीं है? तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग नहीं होता। Option number D is the right answer. Next question, योजना आयोग की स्थापना भारत सरकार के कार्यकारी निर्णय द्वारा में की गई थी। इसकी स्थापना कब हुई थी? इसका आंसर क्या होगा? 1955 या फिर 1945 या 60 या फिर 1950। इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका right answer option number D is the right answer होगा। तो योजना आयोग की स्थापना तो 1950 में हो गई थी और इसी के बदल इसी को बदलकर नीति आयोग को स्थापना हुई थी।
नीति आयोग की एक जनवरी उन्नीस सौ सॉरी दो हज़ार पंद्रह में इसी के स्थान पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन योजना आयोग और भारतीय राष्ट्रीय एकता परिषद का अध्यक्ष होता है? इसका आंसर क्या होगा? कौन होता है? अटॉर्नी जनरल या फिर उपराष्ट्रपति या फिर प्रधानमंत्री या फिर राष्ट्रपति? इसका आंसर क्या होगा? तो इसका answer option number A is the right answer, attorney general. Next question, Bharat में पिछड़ा तथा अल्पसंख्यक आयोग समुदायों के कार्य कर्मचारियों का संघ कब स्थापित किया गया? तो इसका राइट आंसर क्या होगा बताओ? इसका राइट आंसर क्या होगा? सॉरी ये गलत हो गया था, इसकी जगह पर प्रधानमंत्री होगा। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पिछड़ा तथा अल्पसंख्यक समुदायों में कर्मचारियों का संघ कब स्थापित किया गया था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? कब किया गया था? उन्नीस सौ उन्यासी में या फिर अस्सी में या फिर अठहत्तर में या फिर नवासी में? इसका राइट आंसर क्या होगा? उन्नीस सौ अठहत्तर में किया गया था। Option number C. Next question, पंचायती गठित करने का चुनाव उसके विघटन की तिथि से की अवधि समाप्त होने से पहले पूरा हो जाना चाहिए, कब होना चाहिए? तो इसका राइट आंसर सिक्स मंथ तक होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, संबंधित मामलों पर केवल केंद्रीय विधायिका कानून बना सकती है। किस पर केंद्रीय विधायिका कानून बना सकती है? इसका राइट आंसर क्या होगा? सार्वजनिक स्वास्थ्य पर या फिर पुलिस पर या फिर रेलवे पर या फिर स्थानीय स्वशासन पर, सॉरी किस पर बनाई जाती है? तो इसका right answer option number C होगा, रेलवे पर बनाई जाती है। और ये तीनों, ये और ये तो तीनों किसमें होते हैं? राज्य सूची में होते हैं।
ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस प्राधिकरण में राजनीतिक दल पंजीकरण ट्रैकिंग प्रबंध प्रणाली का शुभारंभ किया गया था? कब किया गया था? संघ लोक सेवा आयोग के द्वारा या फिर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के द्वारा या भारत का चुनाव आयोग के द्वारा या फिर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा? किसके द्वारा किया गया था? तो भारत के चुनाव आयोग के द्वारा किया गया था। Option number C the right answer. Next question, supreme court ने भारतीय संविधान के अनुच्छेद किसके तहत इंटरनेट को मौलिक अधिकार घोषित किया गया? बताओ किसके तहत किया गया था कि हमारा यह इंटरनेट हमारा मौलिक अधिकार है, यह किसके तहत किया गया था? आर्टिकल 19 के तहत किया गया था। Option number D is the right answer. Next question, Bharat sorry Panchayati Raj संरचना में कितने स्तर होते हैं? तो इसमें कितने स्तर होते हैं? तीन या फिर चार, पांच या फिर दो। इसका आंसर क्या होगा? कितने होते हैं? Option number A the right answer, तीन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के अनुसार पंचायत राज्य का कार्यकाल कितना होता है? तो इसका कार्यकाल कितना होता है? तो इसका कार्यकाल ऑप्शन नंबर डी पांच साल तक होता है, राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी राज्य में चुनाव पंचायत चुनाव के द्वारा करवाए जाते हैं, तो राज्य में किसके द्वारा चुनाव कराए जाते हैं? बताओ किस किसके द्वारा कराए जाते हैं? इसका राइट आंसर क्या होगा? भारतीय चुनाव आयोग के द्वारा या फिर संयुक्त लोक सेवा आयोग के द्वारा या राज्य चुनाव आयोग के द्वारा या फिर ग्राम सभा के द्वारा, किसके द्वारा कराए जाते हैं? तो राज्य में है चुनाव चुनाव राज्य चुनाव आयोग के द्वारा किए जाते हैं। Option number C the right answer. Next question, Bharat में चुनाव के लिए आदर्श आचार संहिता कौन लागू करता है? तो इसका right answer option number D होगा, चुनाव आयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यमों के राष्ट्रीय बोर्ड की बैठक एक वर्ष में हर महीने हर महीने पर होती है, तो एक वर्ष में कितने महीने पर होती है? इसका आंसर क्या होगा? तो एक वर्ष में सिक्स महीने तक होती है। Option number B is the right answer. Next question, Sri Lanka को किस वर्ष में स्वतंत्रता मिली? तो इसका आंसर क्या होगा? 1948 में या फिर 1950 या सैतालीस या उनचास, किस वर्ष मिली थी श्रीलंका को स्वतंत्रता? तो इसका right answer option number A 1948 में मिली थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष उन्नीस सौ सतासी में भारतीय शांति सेना को किस पड़ोसी देश में भेजा गया था? इसका आंसर क्या होगा? नेपाल में या फिर श्रीलंका में या फिर भूटान या फिर बर्मा, किसमें भेजा गया था? <clears throat> सॉरी, तो श्रीलंका में भेजा गया था। इसका आंसर बी होगा राइट। और श्रीलंका का इसी में बताओ, श्रीलंका का राष्ट्रीय खेल क्या होता है? राष्ट्रीय खेल वॉलीबॉल होगा। और राष्ट्रीय पशु हाथी। ओके दोस्तों, तो आज का सेशन यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के द्वारा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।